प्रैंट्स आईए देखते हैं प्राची इंकाल में विदेशी यात्रियों का आवा गमन कैसे होता है आईए विभिन यात्री भारत में प्राची इंकाल से ही विदेशी यात्रियों का आवा गमन होता रहा है जिन्हों ने भारत का ब्रमड किया है और इसकी विशय में विवरल दिया है ऐसे ही कुछ यात्रियों का विवरल निम लिखी थे पहला क्या है मेग इस्थानीश यह राजदूत के रूप में चंद्रगुप्त मैर के दर्बार में आया हुआ इंडिका नामक पुस्तक की रशना के थी जिसमें इन्हों ने भारती समाज के विशय में बताया और मेग इस्थानीश युनानी आत्रि था फहान यह चंद्रगुप्त विक्रमादित के दर्बार में आया था यह एक चीनी बौध विख्षुक था फहान ने तातकाली भारत की समाजिक थार्मी केवं आर्थिक इस्थी के विशय में बताया था हेंशौंग यह हर्षवर्धन के समय आया और इनों ने इसने नालंदा विश्विद्याले में बहुत धर्म से समंधित अध्यां किया यह चीनी मौध का बहुत विख्षुक था इसके पुस्तक का नाम शियुकी है इसको तिर्थ यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है हें पुस्तान का निवासि था इसकी प्रमुक पुस्तक में तहकीक एहिंद और किताब उलहिंद शमलित है अपनी पुस्तक में इन्हों ने भारत के तालाबों के विशय में खाशकर बताया है इपन बतुता यह मौंमद वीन तुगलक के शमय में भारत आया था यह अफ्रिकी देश मौरक्को का निवास्ती था इसे काजी के पतपत नियुक्त किया गया था इन्होंने अपने अन्भों का अपनी गुस्तक रेहेला के द्वारा बताया है वास्कोडी कामा यह एक पुर्तगाली नाविक था जिसने वर्ष उन्नी सो अन्ठान में भारत की धर्ती पर डुआर्ट बार्वोशा और डोमिंगो पायश के यह दोनों पुर्तगाली यात्री थे जो दक्षिड के विजय नगर के समराठ कृष्णदेव राय के सासंकाल में भारत आये थे प्रेंड्स यह तो कुछ यात्री कि बारे में हो गए है इसको भी स्टडी कर लिजिए कोशन आते ही आते हैं प्लीज चैनल को शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए थाइंक्यू